पाकिस्तान हमारी जान हमारी जान हमारी जान।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पास कराची के बारे में एक स्क्रिप्ट मौजूद है जो मैं देख रहा हूँ, इस पर डेट पड़ी हुई है 2015 की, लेकिन आज भी बिल्कुल रेलेवेंट है, इसमें किसी तब्दीली की ज़रूरत नहीं है। हमको अज़फ़र साहब ने जो बुलाया है, जो टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल हो रही है कि ब्रिज के इस पार, आप लोगों को अंदाज़ा तो हमको पहले भी है और ठीक अंदाज़ा है, लेकिन जो कूड़े के ढेर यहाँ देखने को मिलते हैं और जो सड़कों की एनक्रोचमेंट यहाँ देखने को मिलती है कि आधी सड़क तक लोगों ने अपने दुकानें और अपने पथारे और अपनी रेहड़ियाँ लगा रखी हैं और ये आर्टरीज़ जो हैं इनको हमने चोक कर दिया है और कोई इसको इन्फोर्समेंट करने वाला और इन आर्टरीज़ को खोलने वाला ना कोई विल नज़र आती है, ना इम्प्लीमेंटेशन नज़र आती है, ना कोई प्लानिंग नज़र आती है। अब चूँकि कहा गया है कि मैं ब्रीफ रहूँ तो मैं जो कराची के प्रॉब्लम्स हैं उनसे आप सब खूब वाकिफ़ हैं कि यहाँ पर माफियाज़ हैं, यहाँ पर लैंड पर कब्ज़ा करने वाले लोग हैं, यहाँ पर हाउसिंग की बहुत कमी है, यहाँ बहुत कच्ची आबादियाँ हैं, वगैरह वगैरह वगैरह। लेकिन <clears throat> जो बात कराची को जिसने बिल्कुल डाउनग्रेड कर दिया है, सबसे पहले पानी एक बेसिक इंसान की रिक्वायरमेंट है। एक शहर जिसमें एक हज़ार मिलियन गैलन पानी चाहिए हो आज, और आपको 500 मिल रहा हो आज, और ये हर साल बढ़ता चला जाएगा। और एक के फोर सुना है कि लॉन्च हुआ हुआ है, जिसके आधे पैसे फेडरल और आधे पैसे प्रोविंशियल गवर्नमेंट दे रही है। वो किस स्पीड पे चल रहा है, बिहाइंड शेड्यूल चल रहा है, क्या ऑन शेड्यूल चल रहा है या क्या है। कभी अखबार में ख़बर पढ़ लेते हैं कि हब डैम में जो नहर आ रही थी कराची को पानी लाने के लिए वो टूट गई है, या माफिया ने तोड़ लिया पानी भरने के लिए। और जो हब डैम का पानी है जो कराची के लिए 100 मिलियन गैलन्स पर डे पानी वहाँ से आना चाहिए। जब भी बारिश होती है पाकिस्तान में, मैं सबसे पहले देखता हूँ कि क्या हब डैम के कैचमेंट एरिया में बारिश अल्लाह मियाँ दे रहा है कि नहीं दे रहा है, ताकि वो डैम भर जाए, हमारे 100 मिलियन गैलन पानी तो यहाँ आ जाए।
तो पुराने पंप्स हैं, पाइपलाइनें बोसीदा हो चुकी हैं, पानी की तंगी है, पाइप से पानी नहीं आता, लेकिन वाटर टैंकर मौजूद हैं। दस गुना कीमत दीजिए और पानी मौजूद है उनके लिए। और जो लोग ये काम कर रहे हैं वो बहुत जल्दी लखपति करोड़पति बन जाते हैं। तो क्या मैं कहूँगा कराची के जो हुकूमत है या फेडरल हुकूमत है उसको एहसास नहीं है कि क्या हालत यहाँ पर हो जाएगी जब पानी नहीं होगा तो। दूसरी बात है, साथ ही सीवरेज का मसला भी आता है कि ज़्यादातर सीवरेज खाली में हमें कराची में इस वक्त बारह फ़ीसद if I am not wrong पानी को हम क्लीन कर रहे हैं, ट्रीट कर रहे हैं, बाकी तमाम समंदर में फेंक रहे हैं। समंदर का पानी गलीज़ हो गया है, वो मछली हम खा रहे हैं, जहरीली मछलियाँ हैं, किसी के कान पे जूं नहीं रेंगती। उस पानी को रिसाइकिल करके इस्तेमाल किया जा सकता है फॉर मैनी पर्पसेस। ट्रांसपोर्ट, मैं अभी सुन रहा हूँ कि कोई इस्लामाबाद से आया है, कमाल अज़फर साहब की दावत पर कोई लाहौर से आया है, और बाकी भी आप शहरों में फिरते होंगे पंजाब के। अपने दिल पे हाथ रख के बताइए, क्या आपने सबसे जो खटारा पुरानी तरीन पचास साल चालीस साल पुरानी बसें किसी और शहर में देखी हैं, किसी टाउन में देखी है, किसी गांव में देखी हैं? क्या आपने किसी शहर में बसों के ऊपर बैठे हुए आदमी को देखा है जो रोज़ कराची में आप सीन देखते हैं? लेकिन बहुत से अरबाब इक़्तिदार जो लोग हैं उनको ये सीन गुजरते हुए नज़र नहीं आते। अगर नज़र आ रहे होते तो अपनी जिम्मेदारी समझते हुए इस सिलसिले में कुछ करते। मेरा अपना यह ख्याल है कि मुल्तान को मेट्रो की ज़रूरत नहीं थी। मेरा अपना यह ख्याल है कि पिंडी से इस्लामाबाद को मेट्रो की ज़रूरत नहीं थी, वहाँ ठीक ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट ठीक अवेलेबल है, हम आ रहे हैं इस्लामाबाद में, कोई मसला नहीं था। ये इतना बड़ा मेट्रोपॉलिटन शहर जहाँ इतनी बड़ी आबादी, उसके लिए कोई मैस ट्रांसपोर्ट सिस्टम ही नहीं है। सुनते हैं कराची सर्कुलर रेलवे रिवाइव होने वाली है जी, लियारी एक्सप्रेस पे एक टुकड़ा है वो अनकरीब मुकम्मल होने वाला है, आठ दस साल से मुकम्मल ही नहीं हो रहा, एहसास ही नहीं है किसी को। एक कोई ग्रीन लाइन शाइन बन रही है, कब बनेगी क्या होगा, विच इज़ नॉट सफिशेंट। तो ये बातें सोचने की हैं। अगर फेडरल गवर्नमेंट देखती है कि ये शहर जो है सबसे ज़्यादा रेवेन्यू देता है बजट के लिए, मुल्क के बजट के लिए, तो उसका कुछ पैसा यहाँ लगना चाहिए इस शहर पर। और ये पानी के मसाइल जो है, सीवरेज के मसाइल जो हैं, ट्रांसपोर्ट के जो मसाइल हैं, एट पार लाने के लिए बाकी सूबों के साथ उसके ऊपर कोई एलोकेशन होनी चाहिए।
ये सरकारी बयान है ज़िम्मेदार लोगों का कि हम 50 फीसद से ज़्यादा कराची का कूड़ा उठा नहीं सकते। ये उनका सरकारी बयान है they have put their hands up कि 50 फीसद उठा लेंगे, उससे ज़्यादा उठा ही नहीं सकते। हम इसलिए कूड़े के ढेर पे बैठे हैं। कहीं बैटरी नहीं है गाड़ियों में, कहीं टायर नहीं है, कहीं डीजल नहीं है, कहीं कुछ हो रहा है, वो खींचातानी है। But the fact is that we are sitting on a heap of garbage. अब सोल्यूशंस क्या है जनाब? Coming to the last part of this thing, Shanghai और लॉस एंजलिस दो शहर हैं जिनके मेयर से हम मुझे मुलाकात का मौका मिला। They have a city charter, उन्होंने एक सिटी चार्टर बनाया हुआ है अपनी फेडरल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट उसके आशीर्वाद से बनाया होगा। They are all powerful to take all decisions about their city, they are more powerful, सब डिसीजन ले सकते हैं हर किस्म के वो। लेकिन यहाँ हमको जो है आपको पता है कि बिजली है तो फेडरल करेगा, तो पानी है तो फलाना करेगा, तो फलाना होगा तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट करेगी। एक पावरफुल उसकी ज़रूरत है। दूसरी बात यह है कि इस शहर में एक सिंसियर डायलॉग की ज़रूरत है between all political parties and all other stakeholders. ये खींचातानी जो पॉलिटिकल है, अर्बन वर्सेस रूरल है, जो कराची में लोग करते धरते हैं वो यहाँ से इलेक्ट नहीं होते, कोई सिटी को ओन नहीं करता। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि एक डायलॉग जो हम बात कर रहे हैं, रज़ा रब्बानी साहब और कल आर्मी चीफ ने भी कहा है, we should have a grand dialogue. इस मुल्क में सब सर जोड़ के बैठें कि इस मुल्क को किस तरह ठीक किया जाए, where are we going wrong and what we should all do to pull this country out of trouble. इसी तरीके से कराची शहर को उठाने के लिए भी एक इस तरह के डायलॉग की ज़रूरत है। दूसरी बात है कि इस सिलसिले में बहुत लेजिस्लेशन रिक्वायर्ड होगी और हमको बहुत फरसुदा कवानीन को अपग्रेड करना पड़ेगा सिंध असम्बली के थ्रू और डिस्ट्रिक्ट जो हमारी यहाँ की कराची की, की जो असम्बली है। और सिंध असम्बली में जो लॉ बनाया जाए उसमें मेजॉरिटी पार्टी बुलडोज ना करे, सबको साथ लेकर चले, छोटी पार्टियों को भी, बड़ी पार्टियों को, ऑल स्टेक होल्डर्स को भी। मेरी नज़र में एज ए साइलेंट ऑब्जर्वर मैं देखता हूँ दो कवानीन मेरी नज़र से ऐसे गुजरे हैं जिसने मुझे डिस्टर्ब किया। एक था लोकल गवर्नमेंट का ऑर्डिनेंस, एक ठीक ठाक ऑर्डिनेंस था, उसने डिलीवर भी किया मुस्तफ़ा कमाल साहब ने जब यहाँ हुकूमत चलाई थी, लेकिन उसको टेम्पर करके इस किस्म का कर दिया गया कि it can not deliver.
और बुलडोज करके वो लोग चीखते रह गए बाकी छोटी पार्टियों वाले, लेकिन उन्होंने उसको पास कर दिया। That law is not delivering that's why the city is dirty that's why nothing is moving forward here दूसरा, नैब को अब बुरा कहें, भला कहें, जैसे भी है, कुछ ना कुछ डिलीवर कर रहा है। They have driven some fear of God into people corrupt लोग थोड़ा घबराते हैं नैब से। आप एक पैरेलल लॉ ला रहे हैं और बोल रहे हैं सिंध हुकूमत पे कोई नज़र उठा के चाहे कोई कितनी करप्शन करे, नैब का कोई इख्तियार नहीं होगा। ये नया लॉ पैरेलल आया, उसको कबूल नहीं कर रहे लोग, लेकिन आई मीन उन्हें लॉ पास करने की कोशिश की, इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की। गवर्नेंस जो है, इसका ज़ुबैर साहब आप पर कोई नहीं आ रहा है गवर्नेंस के ऊपर। गवर्नेंस तो चीफ मिनिस्टर की ज़्यादा जिम्मेदारी है, आप बिल्कुल बरी ज़िम्मा इससे काफ़ी हद तक। Governance has to be improve across the board by strengthening institutions. Waqar साहब ने भी ये बात की, let us strengthen institution ताकि वो इंस्टीट्यूशन डिलीवर करना शुरू करें, सही आदमी लगाए, उन्हें काम करने दें। Criminal justice system has to be reformed. Police की भर्ती, पुलिस की ट्रेनिंग, इन्वेस्टिगेशंस, प्रोसिक्यूशन, जेल्स और लोअर अदालतें। This is all total put together criminal justice system, जो 20 नुकाती नेशनल एक्शन प्लान का भी बहुत ज़रूरी पॉइंट है, जिसको प्रोविंशियल गवर्नमेंट से इम्प्लीमेंट करना है। ज़ीरो काम है इस पर। आप सब गवाह हैं कि आईजी साहब को लोग समझते हैं कि वो प्रोफेशनल आदमी अच्छा काम कर रहे हैं। आपको पता है क्या खींचतानी चलिए, काम नहीं करने दे रहे। कसूर क्या है कि उन्होंने हमसे पूछे बगैर दस हज़ार आदमी जो भर्ती किए वो मेरिट पे भर्ती कर दिए हैं। हमारी चिटें सिफारिशें नहीं चली जिस तरह हमेशा चलती थी। तो कहते पोस्टिंग ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, ये नहीं कर सकते। तो आपको पता है कोर्ट कह रहा है कि नहीं करने दो उसको काम, वो कहते हैं काम नहीं हुआ। ये इस तरीके से कोई शहर चलता है, इस तरीके से कोई सूबा चलता है। और एक एम्पावर्ड सिटी गवर्नमेंट हमें चाहिए with a charter of city like Los Angeles Shanghai. और मैं ये कहूँगा कि हर लेवल पर due representation for all ethnic entities in all political tiers and jobs. ये महसूस न हो कि खाली एक कम्युनिटी को जॉब मिल रही है, दूसरी community has been left out. ये फीलिंग ना हो, जो यहाँ मौजूद है, किसी ज़बान से ताल्लुक़ रखता हो, किसी इलाके से ताल्लुक़ रखता हो, we have to do things on merit, we have to carry everybody along, we have to, उनके जो स्टेक्स हैं, they should become owner of this city. उनको हमने इस तरह इंसाफ देना है कि वो इस शहर का अपना हिस्सा डालें इसकी उसके अंदर। ये चंद गुजारिश थी जो मैंने आपके सामने बयान की। कहानी तो बहुत तवील है ये। बहुत शुक्रिया।